नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी के साथ कल की लेट नाइट वीडियो में शेयर करा था, निफ्टी में लगभग 17,800 850 तक के लेवल्स आपको कल के सेशन में आते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों, डेज हाई के पास क्लोजिंग आई है आज निफ्टी में। 18,000 से अब हम मात्र 150 पॉइंट्स दूर रह गए हैं एंड 52 वीक हाई से भी लगभग साढ़े छह सौ, सात सौ आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट, अगर एग्जैक्ट फिगर की बात करूं तो 900 पॉइंट्स की थोड़ी सी दूरी रह गई है, 800 टू 900 पॉइंट्स की। लेकिन बहुत जल्द मुझे ऐसा लग रहा है कि हम 18,000 को क्रॉस करने वाले हैं। इनकेस ऐसा होता है तो ये आपको 18,600 तक की लेवल्स भी आपको आते हुए दिखेंगे, फ्रेश हाइज लगेंगे। आज मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था जहां पे निफ्टी में 20,000 तक के इस साल के दिसंबर में लेवल्स आए थे। वो रिपोर्ट मैं दोबारा से खोज के आपके साथ पूरी शेयर करने की कोशिश करूंगा, बट उसके लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। लेकिन आज की इस वीडियो में बात करेंगे टाटा पावर को लेकर। टाटा पावर पे पिछले कुछ दिनों से मैं कंटिन्यू आप सभी के साथ एक बाय रिकमेंडेशन शेयर करता हुआ आया हूं, जहां पे स्टॉक लेवल्स देके ही तैयार नहीं था क्योंकि बाइंग मोमेंटम कुछ इतना ज्यादा बन गया था। लगभग लास्ट टू लास्ट फ्राइडे से मैं आपके साथ बाय रिकमेंड कर रहा हूं। स्टॉक इससे पिछले वाले पूरे वीक में बिल्कुल ढीला पड़ा रहा, बिल्कुल भी लेवल्स नहीं आए, लेकिन आज जो तेजी बनी है सेकेंड हाफ में वो काबिलियत तारीफ है। सुबह तक कुछ भी नहीं कर रहा था, मैंने अपनी मॉर्निंग वाली वीडियो में कहा भी था कि टाटा पावर पे टारगेट्स रह गए हैं, वहां बने रहे, बिल्कुल भी ना डरें। एंड सेकेंड हाफ में क्या शानदार तेजी बनी हुई, 231 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था, लोज लगाए आज 237.50 के हाइज लगाए, 236 के लेवल्स की क्लोजिंग दी है। वॉल्यूम्स 1.8 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए, एवरेज वॉल्यूम्स 1.7 करोड़ शेयर्स का है। और जब जब ये स्टॉक ट्रेड नहीं कर रहा, that means वॉल्यूम्स नहीं आ रहे हैं ना, उस दिन स्टॉक में कोई मूव नहीं थी, यानी बिल्कुल पिटा पड़ा है या फिर शांत पड़ा है, वॉल्यूम्स भी नहीं थे। लेकिन जब जब वॉल्यूम्स आए तब तब तेजी आई है। ये स्टॉक मुझे 245, 240 तक जाता हुआ दिख रहा है, जो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर करता हुआ आया हूं। इस स्टॉक में लंबे समय बाद 233 रुपीस का लेवल्स ब्रेक हुए हैं क्लोजिंग बेसिस पे। ये स्टॉक जो है अब डायरेक्ट 240, 242, 245 से पहले नहीं रुकने वाला है। अगर आप इसका चार्ट पैटर्न खोलें एंड अगर आप देखेंगे लगभग जून फर्स्ट, यानी जून का पूरा महीना, जुलाई एंड मिड अगस्त हो गया, ये ढाई महीने के ऊपर के लेवल से स्टॉक आपको दिखाता हुआ दिख रहा है। जून की बात करूं तो लगभग 234, 32 के क्लोजिंग है एक आध बार, बट वहीं से बड़ी गिरावट आई थी जो स्टॉक को 200 के नीचे लेके गई थी। उसके बाद धीरे धीरे करके स्टॉक ये 232 तक आया, लेकिन स्टॉक के रिजल्ट्स आए, उसकी वजह से फिर स्टॉक करेक्ट हुआ। उस करेक्शन में स्टॉक 216 तक आया, जहां मैंने आपके साथ बाय रिकमेंडेशन दी। फिर दोबारा 232 तक आया, लेकिन 233 लेवल पार नहीं हुआ, फिर गिरा।
226 तक आया, फिर ऊपर आया 230 तक, फिर गिरा 225 एंड दिस टाइम ये स्टॉक लेवल्स ब्रेक करता हुआ दिख रहा है। अब जो टारगेट्स हैं इसके लिए वो मई के हाइज जो थे दोस्तों, मई के हाइज तो नहीं कहूंगा, लेकिन सेवनटीन्थ मई का हाई है 241 का, पहला लेवल 241 का है स्टॉक के लिए। एंड सेकंड टारगेट जो इसके मेन जहां घूमता रहता था, आप पिछले दिनों में जाएंगे तो 245 का है, तो वहां तक ये स्टॉक जाएगा। मैं वीडियोस बना रहा हूं तो काफी सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई पिछले एक साल से स्टॉक वहीं पड़ा है, कोई फायदा बना के नहीं दे रहा है, इस स्टॉक से हम निकल रहे हैं। एक साल में नहीं चला, कंसोलिडेट कर रहा है ये स्टॉक दोस्तों, बहुत हैवी कंसोलिडेशन चल रहा है। इस कंसोलिडेशन के बीच में स्टॉक ऊपर में 300 भी दिखा के आया है एक बार एंड अगेन नीचे आया। लेकिन अगर आप दो साल का चार्ट खोलेंगे तो आपको देखने को मिलेगा एक मल्टी बैगर रिटर्न्स, 321% के रिटर्न बना के दिए हैं इस स्टॉक ने। पांच साल की बात करूं तो इस स्टॉक में लगभग लगभग 194% के रिटर्न्स हैं। एंड स्टॉक में काफी बड़े-बड़े समय के लिए कंसोलिडेशन चला है एंड काफी बुरी तरीके से। आप देखें 2012 में इस स्टॉक का 94 रुपीस का भाव था, गिरते गिरते ये शेयर लगभग 30 रुपीस तक आया 220 में, यानी आठ साल में कुछ रिटर्न्स नहीं, आपका पैसा ऑलमोस्ट खत्म कर दिया स्टॉक ने 60% से एंड कोई रिटर्न्स नहीं। लेकिन अब देखिए स्टॉक 236 के लेवल्स पे आ गया। अगर इसका ओवरऑल भी कंपेयर करूं तो 155% के रिटर्न है। मेरे हिसाब से ये स्टॉक इतने लंबे समय के लिए तो मैं आपको कोई इसमें रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन आगे के व्यूज भी बहुत स्ट्रांग है। कंपनी अगले पांच साल में लगभग 75,000 करोड़ का केपेक्स करने की तैयारी कर रही है, जिसमें से 14,000 करोड़ का केपेक्स कंपनी इसी साल कर रही है, जिसमें से 10,000 करोड़ रिन्यूअल्स में लगाएगी। तो ये कुछ कंपनी के अपडेट्स थे जो मैं आपके साथ कंटिन्यू शेयर करता आया हूं। कंपनी हर एक जगह कहीं ना कहीं पार्टनरशिप करती हुई दिखती है, कभी किसी स्टेट में एमओयू साइन हो रहा है, तो ये सारी पॉजिटिव चीजें हैं। अभी रिसेंटली बात करें तो जेफर, जेपी रेजिडेंस में मुंबई में, जेपी के, जेपी इंफ्रा के रेजिडेंशियल जितने भी हैं मुंबई में, वहां पे आप सभी इन्हीं के चार्जिंग स्टेशन लगते हुए देख रहे हैं। तो ये भी एक बड़ी डील आई थी सामने। इस स्टॉक में बने रहने की सलाह है दोस्तों ट्रेडिंग व्यू से, इन्वेस्टमेंट पर्पज से अगर दोबारा किसी खराबी या किसी मार्केट की करेक्शन में 220 पे मिलता है तो 200 के स्टॉप लॉस से होल्ड करें। 200 के ऊपर जब तक है तब तक अपनी पोर्टफोलियो में निश्चिंत रखें एंड 200 के नीचे जाए तो आप इस स्टॉक से एग्जिट लें। लेकिन 240 से, सॉरी, 200 के ऊपर जैसे ही निकले दोबारा खरीदें। मुझे लगता है आने वाले समय में ये स्टॉक आपको 300 350 तक भी जाता हुआ दिखेगा, क्योंकि स्टॉक का भी मार्केट कैप लगभग एग्जैक्टली 75,000 करोड़ का है एंड मार्केट में कंपनी कह रही है कि केपेक्स भी हम करेंगे अगले पांच साल में लगभग 75,000 करोड़ का। That means कहीं ना कहीं मुझे लगता है मार्केट कैप ही मोर देन 1.5 लाख करोड़ का हो जाएगा। तो स्टॉक का प्राइस ऑब्वियस सी बात है यहाँ से काफी अच्छे रिटर्न्स दे सकता है आपको। तो मेरी राय होगी बने रहने की, खरीदारी करने की, लेकिन ट्रेडिंग आइडिया मैंने शेयर करा है, निवेश के लिए थोड़ा डिप का वेट करें। तो ये थी मेरी वीडियो टाटा पावर के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.